हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का GulabGuru कंप्यूटर स्मार्ट क्लास में। दोस्तों, अगर आपके पास भी एक लैपटॉप है और उसकी स्क्रीन जो है बस कुछ ही देर में इस तरीके से लॉक हो जाती है, जल्दी से स्क्रीन बंद हो जाती है। अभी देखा आपने, केवल एक मिनट ही मैंने इस स्क्रीन को ओपन किया और एक मिनट के अंदर ही ये स्क्रीन ऑटोमेटिक जो है लॉक हो चुकी है। अगर आपके साथ भी ऐसी समस्या आ रही है, आपके भी लैपटॉप में जो है स्क्रीन जल्दी से जो है ऑफ हो जाती है, जल्दी से लॉक हो जाती है, तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर, इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा, इसका सोल्यूशन आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है gulab और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको अपने लैपटॉप की कंट्रोल पैनल की सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के लिए आपको ये विंडोज़ बटन दबाना है और इसके साथ जो है आपको आर बटन दबाना है। तो हम यह विंडोज़ बटन के साथ आर बटन दबाते हैं। इसके बाद जो है आपके कंप्यूटर में इस तरीके से रन कमांड खुलती है और इसके अंदर आपको टाइप करना है कंट्रोल पैनल। जैसा कि आप देख सकते हो, जैसा लिखा है सेम बिल्कुल ऐसा ही आपको लिखना है। लिखने के बाद आपको जो है इसे यहाँ पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग चलेगा, तब तक जो है आपको वेट करना है और इसके बाद जो है आपके सामने कंट्रोल पैनल की सेटिंग आ जाएगी। आप देख लीजिए यहाँ पर कंट्रोल पैनल लिखा हुआ है और इसके अंदर आपको जाना है हार्डवेयर एंड साउंड में। आप इसे देख लीजिए, ये जो हार्डवेयर एंड साउंड है आपको जो है इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा पावर ऑप्शन। आपको जो है पावर ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। पावर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है बैलेंस का रिकमेंडेशन, ये जो बैलेंस रिकमेंडेशन लिखा हुआ है इस पर आना है और यहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है चेंज प्लान। ये जो लिखा हुआ है चेंज प्लान सेटिंग, आपको जो है इसी पर चेंज प्लान सेटिंग पर क्लिक करना है और इसके बाद जो है यहाँ पर क्लिक करके आप इस सेटिंग को बदल सकते हैं कि आपकी जो डिस्प्ले है वो कितने टाइम के बाद जो है टर्न ऑफ होनी चाहिए, वो आप यहाँ पर बता सकते हो। और इसके साथ जो है अगर चार्जर प्लग होगा तो कितने देर बाद जो है यहाँ पर ये टर्न ऑफ होगी, वो भी आप यहाँ पर बता दीजिए। और इसके बाद जो है आपको यहाँ पर सेव चेंज का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये आपकी पहली सेटिंग कंप्लीट हो गई है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है दूसरे वाले ऑप्शन में पावर सेवर का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर भी जो है आपको टाइमिंग को सेट कर देना है। यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर भी जो है आप 15 से 20 मिनट जितना भी रखना चाहो उतना रख सकते हो। और यहाँ पर भी जो है हम लोग 20 मिनट ही कर लेते हैं। इतना करने के बाद अब आपको जो है इसे सेव चेंज पर क्लिक करना है। सेव चेंज पर क्लिक करने के बाद दोनों सेटिंग जो है सेव हो चुकी है। ऊपर ये जो कट बटन दिखाई दे रहा है आपको, इस पर जो है क्लिक करके इसको हटा देना है। इतना करने के बाद अब जो है आपका लैपटॉप जल्दी से लॉक नहीं होगा और ना ही इसकी स्क्रीन जो है जल्दी से ऑफ होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।